दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक सात दिसंबर 2023 है। आज की देववाणी, जनवाणी, मंगलवाणी, मैं आपका दोस्त मंगल अलवर राजस्थान से। मेरा मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर निन्यानवे पचास साठ पिचासी इक्यावन। भाई मंगल, इन मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर को बोलता ही रहे, कौन कद्र करता है, कौन कद्र कर, नहीं करता। इन्हीं नंबरों पर भीड़ पड़ेगी। आज का वीडियो सुनिए। ईश्वर तू सबका भला कर, मैं उस परम सत्ता को नमन करता हूँ। ईश्वर तू सबका भला कर। ईश्वर मेरे सामने खड़ा है। दोस्तों, वह मेरे सामने ही नहीं खड़ा, उसने मेरे सामने ऐसे सरेंडर कर किया हुआ है जैसे एक प्रेमिका अपने प्रेमी के सामने सरेंडर करती है कि मुझे तो तुम जैसा चाहिए, अच्छी तरह रखो, बुरी तरह रखो, भूखा रखो, प्यासा रखो, लेकिन मुझे तो तुम्हारे जैसा चाहिए। कोई जैसा, तुम जैसा कोई मिल जाए। कौन सा गाना है वो? ऐसे ही ईश्वर मेरे पास आया, मेरे पास। लेकिन दोस्तों, तुम मेरे वीडियो की कदर नहीं कर रहे, तुम मेरे वीडियो की कदर नहीं कर रहे, क्योंकि तुमको, तुम इनको समझ नहीं रहे, तुम इनको समझ नहीं रहे। पिछला वीडियो कल का जो था, उसमें चौदह घंटे में सिर्फ 375 व्यूज आए। मैं ये नहीं कहता कि तुम देखो, कभी-कभी कह देता हूँ कि देखा करो भाई, लेकिन ये वीडियो ऐसी एक परम शक्ति द्वारा बनाए जाते हैं कि इसको नहीं देखना तुम्हारे ही नुकसान में है। अब तुम देखोगे नहीं, यह भी उस ईश्वर की लीला है, यह भी उस ईश्वर की लीला है। कोई इनको कब देखेगा, क्यों देखेगा, किन किन को देखना चाहिए, यह भी एक प्लान्ड प्रोग्राम है। यह सारा भी एस्टिमेटेड है, कैलकुलेटेड है। चलो आज के इस वीडियो से पहले कल का मेरा वीडियो देख लें, छः दिसंबर वाला। अब भाई आप देखें या नहीं देखें, मेरा तो फर्ज बनता है, मैंने बोल दिया।
आगे सुनिए। 2004 से चालू ईवीएम ईवीएम 2004 में चालू हुई। उस ईवीएम पर अभी इंडिया यही बात कर रहा है कि क्या ये टेम्पर हो सकती है, क्या ये रिमोट कंट्रोल हो सकती है, क्या इससे छेड़ाछाड़ी हो सकती है, क्या ये चेंज हो सकती है, क्या ये चोरी हो सकती है। 20 लाख ईवीएम मशीन की तो गलती की तो गलतली गलती चोरियाँ रजिस्टर में पकड़ी गई, लेकिन जहाँ भारत में कुछ नहीं होता वहाँ यही डिस्कस कर रहे हैं अभी कि क्या ईवीएम में छेड़छाड़ी हो सकती है। भारत भुगते नहीं तो कैसे नहीं भुगते, भारत भुगते नहीं तो कैसे नहीं भुगते। दोस्तों तैयार हो जाओ, मैं आपका दोस्त आपको चेतावनी दे रहा हूँ, वार्निंग दे रहा हूँ, कॉशन कर रहा हूँ, आपका भला चाहता हूँ कि आपका बचाव कैसे कैसे हो सकता है, जितना मैं जानता हूँ। चलो आगे सुन। आज अभी उस ग्रेट मास्टर ने जो मुझे लिखाया वह मैंने मेरी बच्ची के मोबाइल में ट्रांसफ़र कर दिया। अब उसमें से मैं बोल बोल कर आपको बताता हूँ, सुनिएगा। एक नंबर, अब सारा भारत वही करे, अब सारा भारत वही करे जो ये Mission Great India करने को कहता है, क्योंकि Mission Great India वही कहता है जो वह जगत जगत का नियंता कहता है। क्योंकि Mission Great India वही कहता है जो वह जगत का नियंता कहता है। यद्यपि ये बात अभी भविष्य में सिद्ध होनी है। अब भारत में दुनिया में एक क्रांति हो चुकी है। अब भारत में दुनिया में क्रांति हो चुकी है जो अभी सतह पर आना बाकी है। देखो मैं इसमें से पढ़ पढ़ कर बता रहा हूँ। अब भारत में दुनिया में क्रांति हो चुकी है जो अभी सतह पर आना बाकी है। वह क्या है कि इस जगत के नियंता को न केवल पहचान लिया गया है, इस जगत के नियंता को न केवल पहचान लिया गया है, बल्कि उसे बांध भी लिया गया है, उसे पकड़ भी लिया गया है, उसे किडनैप कर लिया गया है, और इसलिए उससे मनचाहा काम कराया जा सकता है।
अब भारत में दुनिया में क्रांति हो चुकी है, जो अभी सतह पर आना बाकी है। वह क्या है कि इस जगत की नियंता को न केवल पहचान लिया गया है, बल्कि उसे बाँध भी लिया गया है, पकड़ भी लिया गया है, ये समझ लो उसको किडनैप कर लिया गया है, और इससे उससे इसलिए उससे मनचाहा काम कराया जा सकता है, और वह सर शहर से ऐसा करता है जैसे एक प्रेमिका अपने प्रेमी के लिए कहती है कि मुझे तो ऐसा ही प्रेमी चाहिए, तुम चाहे जैसे रखो, मैं तुम्हारे पास ही रहूँगा। तीसरे नंबर सुनिए, अब परिस्थितियाँ ऐसे ही बनती जाती हैं, अब परिस्थितियाँ ऐसे ही बनती जाती हैं कि भारत एक शमशान में बदल जाए, एक मलबे के ढेर में बदल जाए। ध्यान से सुन लीजिए, कहीं ऐसा नहीं हो कि मेरी बातें सत्य हो जाएँ, क्योंकि मेरी बातें सत्य होने के लिए बनी हैं, लेकिन इनको बदला जा सकता है। तीन नंबर क्या, हम अब परिस्थिति ऐसे ही बनती जाती हैं कि भारत एक शमशान में बदल जाए, एक मलबे के ढेर में बदल जाए। आगे सुनिए, यह ऊपर वाला तीन नंबर घटित न हो, इसके लिए भारत को जल्दी से जल्दी Mission Great India के पास आना पड़ेगा। इसलिए इस भारत को जल्दी से जल्दी उस Mission Great India के पास आना पड़ेगा, जो जिसके वीडियोज मैं बना रहा हूँ, बोल रहा हूँ। चार नंबर सुनिए, पाँच नंबर सुनिए, सभी लोगों को भयानक नुकसान होगा, सभी लोगों को भयानक नुकसान होगा, परंतु ये दो हिंदू जातियों का तो नामो निशान मिटने की संभावना बन रही है। परंतु सभी लोगों को भयानक नुकसान होगा, परंतु इन दो हिंदू जातियों का तो नामो निशान मिटने का संभावना हो रही है, क्या पक्का होता जा रहा है। देखो, बुरा मत मानना, हम सब के लिए भले भले के लिए कह रहे हैं, जिससे सभी बचें। छः नंबर सुनिए, तो भाई भारत के लिए क्या अच्छा है, इसके लिए मिशन के लिए, मिशन के इसके लिए तो भाई भारत के लिए क्या अच्छा है, अच्छा सुनिए, इसके लिए Mission Great India के ग्रेट इंडिया डॉक्यूमेंट के ग्रेट इंडिया इक्वेशन के आधार पर बन, बनी हुई ग्रेट इंडिया कमेटी में बहस की जाए कि भारत के लिए क्या अच्छा है। छठा नंबर आपने सुना, फिर सुनिए, तो भाई भारत के लिए क्या अच्छा है, इसके लिए Mission Great India के ग्रेट इंडिया डॉक्यूमेंट में वर्णित ग्रेट इंडिया इक्वेशन के आधार पर बनी ग्रेट इंडिया कमेटी में बहस की जाए कि भारत के लिए क्या अच्छा है।
क्यों? कि यही आधार होगा कि सौ आदमियों का निर्णय सौ आदमी करें। ऐसा नहीं कि सौ आदमियों के भाग्य का निर्धारण तीन लोग करें, पाँच लोग करें या दस लोग करें, वह अच्छा हो ही नहीं सकता। फिर सुन लीजिए सात नंबर, फिर सुन लीजिए सात नंबर, सभी को भयानक नुकसान तो होगा ही, लेकिन इन दो हिंदू जातियों की तो नस्ल ही खत्म होने की संभावना है, नस्ल ही खत्म हो जाएगी। कोई भी इन बातों को मजाकों में नहीं ले। मेरा, मेरी मास्टर स्पिरिट ने अभी मुझे इस चीज़ को बताया है, मेरी मास्टर स्पिरिट ने अभी मुझे इस चीज़ को बताया है। इस समय रात के दो बजकर तीन मिनट हो रहे हो, हो रहे हैं, दिनांक सात दिसंबर दो हज़ार तेईस। फिर सुन लीजिए सात नंबर, फिर सुन लीजिए, सभी को भयानक नुकसान तो होगा ही, लेकिन ये दो हिंदू जातियों की तो नस्ल ही खत्म हो सकती है। कोई भी इन बातों को मजाकों में नहीं ले। मेरी मास्टर स्पिरिट ने अभी मुझे इस चीज़ को बताया है। इस समय रात के दो बजकर तीन मिनट हो रहे हैं, दिनांक सात दिसंबर दो हज़ार तेईस। आठ नंबर सुनिए, भारत सबसे पहले क्या करे? भारत सबसे पहले क्या करे यह बहस करे। भारत सबसे पहले क्या करे यह बहस करे कि जिसमें एक तरफ बामसेफ प्लस साइंस जर्नी वाले जैसे लोग हों, सबसे पहले ये बहस करे, कॉमन प्लेटफॉर्म पर बहस करे जिसमें एक तरफ बामसेफ एवं साइंस जर्नी वाले जैसे लोग हों और दूसरी तरफ प्रो हिंदू, प्रो सनातनी, प्रो वैदिक धर्म वाले, प्रो वर्णाश्रम की वकालत करने वाले लोग हों, और बहस करें कि क्या गलत है, क्या सही है, ऐसा क्यों होना चाहिए, ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए। फिर सुन लीजिए आठ नंबर, भारत सबसे पहले क्या करे ये बहस करे जिसमें एक तरफ बामसेफ एवं साइंस जर्नी वाले जैसे लोग हों और दूसरी तरफ हों प्रो हिंदू, प्रो सनातनी, प्रो वैदिक धर्म वाले, प्रो वर्णाश्रम वर्ण व्यवस्था को सपोर्ट करने वाले हो, करने वाले। ये नहीं हो, नहीं करोगे, भयानक नुकसान तय है, होना ही वाला है। नौ नंबर सुनिए, भारत जल्दी, भारत करे तो जल्दी करे वरना समय निकला जाता है। ये छोटी सी बात भी भारत करे तो जल्दी करे वरना समय निकला जाता है। दस नंबर सुनिए, Mission Great India के प्रेमियों, तुम अपना डॉक्यूमेंट बांटने में और सुबह की ध्यान प्रार्थना जो डप्पा प्रोग्राम के तहत सवा पाँच बजे करते हो उसमें आलस्य मत करना।
चाहे मैं मंगल करने लगूं, मैं कहीं दूसरी जगह बिजी हो जाऊं। दस नंबर क्या, Mission Great India के प्रेमियों, तुम अपना डॉक्यूमेंट बांटने में और सुबह की ध्यान प्रार्थना प्रोग्राम करने में आलस्य मत करना, जो डप्पा प्रोग्राम के तहत किया जाता है। चाहे मैं मंगल करूं, चाहे मैं दूसरी जगह बिजी हूं। आपके पास अभी भारत में ऐसी परिस्थितियां पैदा होंगी, हाहाकार मचेगा, लोग चिल्लाएंगे। आपके पास डॉक्यूमेंट भी नहीं हो तो अपने देहरी की थोड़ी सी मिट्टी उठाकर उन्हें देना, उसी से उन्हें को शांति मिल जाएगी। क्या भाई ऐसा होता है कि कोई अपनी देहरी की मिट्टी उठा के दे और अच्छा भला हो जाए? हाँ, ऐसा होता है। ये अलग विज्ञान है, हम थोड़ा बहुत बताते रहते हैं और कभी बताएंगे। मैं अपने Mission Great India के प्रेमियों के लिए कह रहा हूँ कि डॉक्यूमेंट नहीं रहे तो लोगों को यही देना। ग्यारह नंबर सुनिए, इन पैसे वालों को, को इन पैसे वालों को, सत्ता वालों को, ऊंची जाति वालों को, अकड़ वालों को अपना पागल भाई समझकर छोड़ देना लोगों। इन पैसे वालों को, सत्ता वालों को, ऊंची जाति वालों को, इन अकड़ वालों को अपना पागल भाई समझकर छोड़ देना लोगों। इनको तो प्रकृति हैंडल करेगी, इनको तो प्रकृति हैंडल करेगी। इनसे लड़ना मत, इनसे लड़ना मत। आगे और कुछ उसने मुझे लिखाया, Mission Great India के प्रेमियों और, और उनके जैसे लोगों, लोगों जल्दी से भारत को ऐसे ही बचाओ और भारत का सारा कार्यभार संभालने की तैयारी करो। ये झूठे लफंगे बेशर्म बेईमान लोग तो बस भागने वाले हैं, जान बच जाए इनकी यही बहुत है। सारे लोग अरेस्ट कर ले जाएंगे या कोई और भयानक तकलीफ खड़ी होगी। अरे ऐसे देश चलता है क्या? क्या है Mission Great India के प्रेमियों और उनके जैसे जो Mission Great India जैसे Mission Great India जैसी आइडियोलॉजी रखते हैं, ऐसे विचार रखते हैं, चाहे Mission Great India को जानते नहीं कि लोगों जल्दी से भारत को ऐसे ही बचाना, भारत का कार्यभार संभालने के लिए तैयार रहो। ये झूठे लफंगे बेसर बेईमान लोग, अनपढ़ लोग क्या देश का शासन व्यवस्था चलाएंगे? सारा ढांचा चरम आकर चरमरा कर गिरने वाला है। आगे सुनिए, ये विजय दुंदुभियाँ जो लोग बजा रहे हैं, ये विजय बिन दुंदुभियाँ जो लोग बजा रहे हैं, वे असल में इनमें से आती हुई रुदन की आवाज़ों को नहीं सुन रहे।
ये विजय दुंदुभियाँ जो लोग बजा रहे हैं, असल में वे इनमें से आती हुई रुदन की आवाज़ों को नहीं सुन रहे। क्या सुनेंगे बेचारे? न कभी पढ़ाई करी, न कभी ध्यान किया, न कभी अपने बच्चों की किलकारियाँ सुनी, न और कोई हुआ। ये बातें मैं सभी नहीं कह रहा हूँ, उनका भी क्या दोष है बेचारों का। लेकिन दोस्तों तुम तो संभलना। आगे सुनिए, श्री यंत्र का सिद्धांत कह लो, भगवत प्राप्ति कह लो, क्वांटम मैकेनिक्स कह लो, या कुछ कुछ और कह लो, इस दुनिया में पहाड़ों को एक हाथ से धकेलना, इस दुनिया में पहाड़ों को एक हाथ से धकेल कर दूर कर दूर हटा देना इतना ही आसान है जैसे एक बच्चे द्वारा ट्रॉफी को उठा लेना। खांसी अभी गई नहीं। श्रीयंत्र का सिद्धांत कह लो, भगवत प्राप्ति कह लो, क्वांटम मैकेनिक्स का सिद्धांत कह लो, और कुछ इस और कुछ कह लो, इस दुनिया में पहाड़ों को एक हाथ से धकेल कर हटाना इतना ही आसान है जैसे एक बच्चे द्वारा ट्रॉफी को उठा, टॉफी को उठा लेना। तुम कहोगे कि भाई तुम ऐसा कर दो, भाई मैं नहीं करता, मेरा मास्टर ऐसा करता है, मुझे तो उससे रिक्वेस्ट करने की बात है, वह ऐसा करता है। मैं तो एक साधारण सा, साधारण चरित्र वाला, साधारण पैसे वाला, साधारण तपस्या वाला, साधारण से बॉडी वाला, साधारण से सब साधारण साधारण है, और बहुत चीज़ों में मैं भटका हुआ हूँ। लेकिन मैंने ये करते हुए देखा है, मेरे मास्टर को मैंने कई बार कहा है, वह कर देता है, इसलिए मुझे हिम्मत है कि शायद अभी कभी अभी कभी कर दे, और वह अवश्य करता है यदि मैं जीत जाता हूँ तो। और आगे सुनिए, ये मोदी साहब भागवत एंड कंपनी, ये आरएसएस एंड कंपनी, ये राहुल एंड कंपनी, ये केजरीवाल एंड कंपनी तुरंत से चुप बैठ जाए। भाई देखो, मैं छोटा सा आदमी हूँ, मैं तो एक परम सत्ता की आवाज़ आप तक पहुँचा रहा हूँ आपके भले के लिए। ये मोदी साहब एंड कंपनी, ये आरएसएस एंड कंपनी, ये राहुल एंड कंपनी, ये केजरीवाल एंड कंपनी, सब तुरंत चुप बैठ जाएँ। फिर मत कहना कि मंगल जी तुमको तुमको इस बात का पता था तो तुम बता देते कि ये और ये भयानक दुर्घटनाएँ नहीं होती। और मैं असल में उन भयानक दुर्घटनाओं को टालने के लिए ही कह रहा हूँ। ये देखो, मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, मैं उन भयानक दुर्घटनाओं को टालने के लिए कर रहा हूँ। कोई नहीं समझे तो मैं क्या करूँ। भारत के छत्रप, दुनिया के छत्रप, मुंह धोना जाने नहीं, पिछवाड़ा धोना जाने नहीं, और 140 करोड़ लोगों को डोमिनेट करेंगे, उनको लीड करेंगे। हाँ भाई करो। ये मोदी साहब भागवत एंड कंपनी और ये मन बोल दिया। और देखिए, और बोलने से पहले मेरे सुनिए, खांसी आ रही है, डेढ़ सौ रुपये की दवाई लाया, उससे पहले ढाई सौ रुपये की दवाई लाया। असल में तो बड़े डॉक्टरों के पास जाने में डर लगता है। असल में तो आजकल लोग डॉक्टरों को डॉक्टर ही नहीं समझते, जिनको पहले भगवान माना जाता था, डॉक्टर्स को डाकू समझते हैं। ये प्रोफेशन इतना भयानक हो जाएगा, किसी ने सोचा भी नहीं थी, नहीं था। प्रलय नहीं हो तो कैसे नहीं हो? एनडब्ल्यू वाले अपना प्रोग्राम नहीं चलाएँ तो क्यों नहीं चलाएँ? सबका हाल बिगड़ा जाता है। डॉक्टर का पेशा डाकुओं जैसा पेशा हो गया। जरूरत नहीं तो भी टेस्ट कराओ। आजकल देखो लेडीज़ की डिलीवरी नॉर्मल हो रही हो, लेकिन वो ऑपरेशन से करेंगे। अरे भाई बीस पचास हज़ार रुपये का बजट तो तभी बनेगा। सारा भारत मलबे के ढेर में, एक शमशान के ढेर में बदलने की हालातें बन रही है। सुनना है तो सुन लो, ये मंगल क्या कह रहा है। और ये वही मंगल है जिसके पास में खुद भगवान चल कर आया है कि मंगल आई लव यू. आगे सुनिए। देखो एमपी में तोमर साहब, पटेल साहब और जाने कौन कौन लोग अपने कूले फटकार रहे हैं, मैं चीफ मिनिस्टर बना, चीफ मिनिस्टर बना। राजस्थान में कोई और, छत्तीसगढ़ में कोई और। हाँ भाई, चीफ मिनिस्टर बनो तो सही, राजा बनो। जिनके हाथ में शक्तियाँ एक ही झटके में करोड़ों कमा लेते हैं, एक ही झटके में दुनिया की हालत बदल सकते हैं। तुमने किया क्या पिछले नौ सालों में? तुम सब एमएलए, एमपीज ने, अफसरों ने, नेताओं ने, जजों ने, जनरलों ने, पैसे वालों ने, धंधेदारों ने, सबको, सब उस अपनी भारत माता को ले जा दिया, उस परमात्मा को ले जा दिया, उस अन्न भगवान को, उस पानी को, पानी को ले जा दिया, सब कुछ ले जा दिया। तुम पर तो कहर पड़ेगा, सब पर कहर पड़ेगा। मैं कोई ऐसा नहीं समझता कि मैं क्या, मैं भी आप जैसा ही एक आदमी हूँ। ज़्यादा धुंधी भी मत बजाओ। वह मेरा मास्टर बहुत नाराज है, जो ये मैसेज दे रहा है, सुनना है तो कोई सुन ले।
तोमर साहब चीफ मिनिस्टर एमपी का बनने की कोशिश करें। अरे वो कनाडा वाले मनदीप सिंह जो चिल्ला रहा है उसके थोड़ा बहुत जवाब दे दो। आप आदमी हैं, हम लोग के कीड़े मकोड़े हैं कि भैंस बकरियां हैं। जब हम अपन को भैंस बकरियां सिद्ध करेंगे, कीड़े मकोड़े सिद्ध करेंगे, तो हम का कौन, हमारा कौन ख्याल रखेगा? हम तो ऐसे ही मरेंगे। अभी सुन लो मैं ये क्या क्या कह रहा हूँ, और मैं ऐसे ही नहीं कह रहा, इनके पीछे कुछ है। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।